नमस्ते माय यूट्यूब फैमिली, आज हम देखेंगे kandabatatapoha. बहुत ही स्वादिष्ट, झटपट और गर्मा गर्म बनके तैयार हो जाता है। ये हम नाश्ता पाँच से छः लोगों के लिए तैयार कर रहे हैं। तो चलिए पोहा बनाने के लिए क्या-क्या सामान लगेगा। तो यहाँ पे मैंने पोहा लिया है आधा किलो के करीब, आधा किलो पोहा मैंने लिया है। इसमें इसे मैं थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके भिगो लूँगी। आप, आपको अगर ज़्यादा नरम मुलायम पोहा पसंद है तो आप इसमें ज़्यादा पानी ऐड करके भिगो लेना। हमें कम मुलायम पसंद है इसलिए मैंने थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके भिगो लिया है। देख सकते हैं आप, थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके ही भिगोना है, ज़्यादा भी पानी ऐड नहीं करना, नहीं तो ये बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है तीन बड़े प्याज बारीक काट के लिए है, धनिया, थोड़ा सा धनिया लिया है, मूंगफली ली है मैंने यहाँ पे थोड़ी सी, और मीठे नीम लिए हैं बारीक काट के, और हरी मिर्च लिए है, सात से आठ हरी मिर्च ली है मैंने यहाँ पे, और दो आलू पतले स्लाइसेस करके लिए हैं क्योंकि जल्दी बॉईल हो जाए, जल्दी फ्राई हो जाए। देख सकते हैं आप, दो आलू मैंने पतले स्लाइस करके लिए हैं। हमारा पोहा यहाँ पे भीग के रेडी है। दस से पंद्रह मिनट में ये भीग के रेडी हो जाता है। इसमें ही हम लोग अभी नमक ऐड करेंगे। एक से डेढ़ चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे नमक ऐड किया है। उसके बाद थोड़ी सी धनिया, सॉरी, हल्दी ऐड करनी है हमें। इससे ये फ़ायदा होता है कि हर एक पोहे को अच्छे से मसाला कोट हो जाता है, नमक कोट हो जाता है और हमें ज़्यादा फ्राई करना नहीं पड़ता। अच्छे से हाथ से ही मिक्स कर लेना है। अगर आपको चम्मच के हेल्प से मिक्स करना हो तो भी ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पे पैन लिया है। पैन में मैंने दो से तीन टेबलस्पून ऑयल लिया है। ऑयल गर्म हो जाने के बाद मैंने यहाँ पे राई डाला है। राई फ्लटर होने के बाद हमें इसमें जीरा ऐड करना है। एक से डेढ़ चम्मच हमें यहाँ पे जीरा ऐड करना है और राई भी उतना ही लेना है। उसके बाद यहाँ पे मैंने हरी मिर्च ऐड कर ली। हरी मिर्च अच्छे से फ्राई कर लेनी है जिससे इसका तीखापन थोड़ा कम हो जाता है और बच्चों को भी ज़्यादा तीखा नहीं लगता।
उसके बाद यहाँ पे मैंने करी लीव्स ऐड कर लिया। इसमें मैंने छोटा छोटा काट लिया है क्योंकि इसे बच्चे बच्चे या बड़े हम लोग निकाल लेते हैं, इसीलिए मैंने छोटा छोटा कट किया है। इसके बाद मूंगफली ऐड कर देंगे। मूंगफली भी अच्छे से ऑयल में फ्राई कर लेनी है, जिससे इसका स्वाद टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। आप ज़रूर ट्राई कर लेना। अच्छे से ऑयल में फ्राई कर लेना है मूंगफली भी। मूंगफली अच्छे से फ्राई हो जाने के बाद हमें इसमें प्याज ऐड कर लेना है। अगर आप चाहे तो प्याज के स्लाइसेस भी लंबे और पतले काट सकते हैं। प्याज को भी अच्छे से ब्राउन कलर आने तक भून लेना है। देख सकते हैं आप, प्याज इस तरह से फ्राई कर लेना है। बाद में हम इसमें आलू ऐड कर देंगे। आलू को भी अच्छे से फ्राई कर लेना है। आलू ज़्यादातर दो से तीन मिनट इसे पकने देना है। पहले हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे आलू को भी। आलू को अच्छे से फ्राई कर लेना है। सभी मसाले कोट हो जाने चाहिए आलू में भी। उसके बाद हमें आलू को दो से तीन मिनट ढक्कन लगा के पकने देना है स्लो गैस पर। दो से तीन मिनट बाद हमारे आलू भी पक के रेडी हो जाते हैं। चम्मच से दबा के देखना है हमें, अगर नहीं हुआ आलू पका हुआ तो फिर से एक मिनट तक रखना है। लेकिन हम इसे पतले स्लाइसेस कट करते हैं, इसलिए जल्दी बॉईल हो जाता है, दो से तीन मिनट में सेक के रेडी हो जाता है। इसके बाद मैंने यहाँ पे धनिया ऐड किया है। धनिया को भी अच्छे से फ्राई कर लेना है। थोड़ा सा धनिया हमने ऊपर से गार्निशिंग के लिए रख दिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पे पोहा ऐड कर लिया है। देखो एक एक पोहा हमारा अलग अलग है, ज़्यादा भी नरम नहीं है और ज़्यादा भी चिपका चिपका नहीं है। सभी पोहा डाल दिया मैंने। अभी इसे अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर लेना है। गैस स्लो से मीडियम पर ही रखना है, ज़्यादा फास्ट नहीं रखना है, नहीं तो हमारा पोहा कड़क हो जाता है, सॉफ्ट मुलायम नहीं बनता। तो देख सकते हैं हमारे पोहे का टेक्सचर कितना अच्छा कलर आया है, देख सकते हैं आप, हर एक मूंगफली दिख रही है। देखिए, और इसे हमें अभी दो से तीन मिनट ऐसे ही रख देना है। दो से तीन मिनट के बाद हमारा पोहा बन के रेडी है। अब हम इसे फिर से चला लेंगे एक बार।
अच्छे से मिक्स होने के बाद हम इसमें ऊपर से अभी गार्निशिंग करेंगे धनिया की। अगर आपको सेव पसंद है तो आप इसमें आलू सेव भी ऐड कर सकते हैं ऊपर से, या फिर नारियल कद्दूकस करके डाल सकते हैं। तो ये हमारा पोहा बन के रेडी हो चुका है। गर्मा गर्म कांदा बटाटा पोहा हमारा रेडी है। आप मेहमानों के लिए, नाश्ते के लिए ज़रूर बना के देखिएगा ये कांदा बटाटा पोहा। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करना। और रेसिपी बना के देखी हो तो कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको मेरी कांदा बटाटा पोहा की रेसिपी कैसी लगी। इसे आप नींबू के साथ सर्व करिए, ऊपर से सेव भी दीजिए अगर आपके पास हो तो। टाटा बाय बाय। कमेंट करके ज़रूर बताना कैसा बना है कांदा बटाटा पोहा।